हाय दिस मी के के और हमारे पिवट पॉइंट के एक और नए एपिसोड के साथ। तो आज बात करने वाले हैं NGO के बारे में, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कि एक NGO बनती कैसे है, चलती कैसे है, इसके चैलेंजेस क्या होते हैं, फंडिंग कैसे लेते हैं, सीएसआर का फंड क्या होता है। पैरेलली जब भी हम NGO वर्ड सोचते हैं या बोलते हैं तो हम सोचते हैं ये एक निगेटिव चीज़ है। NGO के ज़रिए कहीं ना कहीं पैसा घुमाया जाता है। बड़े-बड़े लोग इसको हथियार मानते हैं कि पैसों को ब्लैक से वाइट करने के लिए। इसको कैसे हम समझ सकते हैं, इसके बारे में आज चर्चा करेंगे Sanghamitra Bose के साथ, जो 20 साल से कड़ी तपस्या कर रही हैं और 72 ईयर की वो लेडी हैं। अगर मैं उनको बंगाल टाइगर बोलूं तो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि इतनी तपस्या ऐसे बच्चों के साथ करना जो बच्चे स्लम में रहते हैं, कूड़ा उठ-, उठाते हैं, उनके माँ-बाप कभी भी उनको एक बेसिक एजुकेशन की फैसिलिटी दे ही नहीं सकते थे, ऐसे लोगों को वो हेल्प कर रही हैं। 10 से भी ज़्यादा वो सेंटर चला रही हैं, अपना खून पसीना लगा रही हैं और लोगों की हेल्प कर रही हैं। वो बच्चे आज की डेट में अगर आप देखें तो वो आर्मी में काम कर रहे हैं, ऐसी बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं। तो मैं स्वागत करता हूं Sanghamitra Bose जी का पिवट पॉइंट में। तो मैम, सबसे पहले हमारे जो पिवट पॉइंट का एक कल्चर है वो ये है कि कहीं ना कहीं हम एक गाने से शुरुआत करते हैं, ठीक है। और मैं चाहता हूं आपकी जो लाइफ की जर्नी है उसे बेस पे कोई गाना सूट करता हो आपकी लाइफ में, तो आप उससे स्टार्ट करें और फिर उसके अपने बारे में थोड़ा सा बताएं ऑडियंस को। तो प्लीज़ मैम।
आपने बहुत मुश्किल काम दे दिया मेरे को गाना गाने को। मैं तो गायिका तो हूँ नहीं, मैं समाज सेवी ज़रूर हूँ, पर कोशिश करती हूँ, आपने रिक्वेस्ट किया तो। मैं एक रविंद्र संगीत का एक ही लाइन गा पाऊँगी क्योंकि मेरे को बिल्कुल गाना नहीं आता है। যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে।
मैम, ये जो सॉन्ग है मैंने बचपन में सुना था अपनी क्लास में, आ, थोड़ा आप इसके बारे में बताएंगे?
ये इसका मकसद यही है कि अगर आपका पुकार सुन के कोई नहीं आता है तो आप अकेला ही चल पड़ो, आपको जो हासिल करना है वो आप अकेला ही करो, पर चल पड़ो।
वाह मैम। तो मैम आप अब आप बताइए कि आप कैसे अकेले चले और आपने कैसे कैसे चैलेंज देखे, उनको मीट करा और अपनी NGO को आज इस मुकाम पर लेके आए हैं कि गूगल जैसे बड़े-बड़े प्लेयर आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपके विजन को समझ रहे हैं और आपकी ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ा रहे हैं।
ये जर्नी आप जैसे कहा बहुत ही चुनौती से भरी हुई रही, और क्योंकि इस शुरुआत बहुत छोटे प्रयास से हुई।
मैंने घर में एक बच्चा को पढ़ा के <laughs> शुरू किया था। उससे उससे धीरे धीरे घर में कोई पचास बच्चे आने लगे थे, जो गरीब बच्चे थे, जो स्लम में रहते थे। मेरा घर का पास ही एक स्लम था, उसी स्लम के बच्चे थे और मैं उनको पढ़ाने लगी और वैसे ही शुरुआत हो गई। फिर एक साल घर में ये चलने का बाद मेरे को लगा कि घर में संभाल नहीं सक रही थी मैं उतने सारे बच्चे। फिर मैंने सोचा इसको घर का बाहर ले जाना है, तो मैं पता किया क्या करना चाहिए, तो मेरे को जो समझ में आया कि ट्रस्ट सबसे आसान होता है, दो ही बंदे चाहिए होते हैं ट्रस्ट खोलने के लिए, तो मैंने ट्रस्ट खोलने का फैसला किया और मेरा एक मित्र को बुलाया कोर्ट पे, वो भी मेरा साथ साइन किया, तो एक ट्रस्ट बन गया। और ट्रस्ट फंड आपने सुना होगा बड़े बड़े रकम से बनते हैं, पर मैंने सिर्फ अपना दो हज़ार रुपया डाल के ट्रस्ट फंड शुरू की थी।
वाह।
और मतलब बहुत हिम्मत लगा था कि सोचने के लिए कि मैं कुछ स्टार्ट कर रही हूँ सिर्फ दो हज़ार रुपये से। और ये था सन दो हज़ार तीन दिसंबर जब मैं शुरू की थी, अब बीस साल हो गया। और वही दो हज़ार रुपये और वो जो पचास बच्चे घर में आते थे वही बढ़ते गया, सेंटर के पर सेंटर खुलते गई और बहुत सारे इंडिया का स्टेट में हम शिक्षा और कंप्यूटर लिटरेसी ले गए हैं और उससे कोई आई थिंक लाखों लाभार्थी हुए हैं। और आज तक हम जो छोटे बच्चों को जो प्राथमिक शिक्षा देते हैं, जो स्लम में रहने वाले बच्चे हैं, वैसे बच्चों को तो कोई पंद्रह हज़ार से ऊपर बच्चों को हम पढ़ा चुके हैं। और फिर वो सरकारी स्कूल में दाखिल भी उनको करवा दिया ताकि वो आगे बढ़ते चले, उनका पढ़ाई चलते रहे। और फिर हम कंप्यूटर साक्षरता पर भी बहुत काम किया, उसमें कोई कोई पंद्रह सोलह हज़ार बच्चों को आज तक हमने कंप्यूटर साक्षर कर दिया है। तो यही है। और साथ में कुछ महिलाओं को भी साथ काम किया, उनको भी आगे ले चले। तो जैसे एक काम करना शुरू करो उसका साथ दूसरा दस काम जुड़ते जाता है। हम बच्चों को करते हैं तो फिर लगता है उनको मम्मी को भी पढ़ाना चाहिए, उनको भी आगे ले जाना चाहिए, उनको आजीविका आजीविका के लिए कुछ काम करना चाहिए। तो ऐसे ही काम बढ़ते गया।
तो मैम मुझे आप अपने बारे में थोड़ा और बताइए कि एज ए फीमेल फीमेल के लिए आ, थोड़ा टफ होता है कि इतना बड़ा डिसीजन लेना, और इस डिसीजन में आपके साथ कौन खड़ा था? आपकी फैमिली बताइए थोड़ा, अपने फैमिली के बारे में बताइए कि आपने ये चैलेंज एक्सेप्ट क्यों किया, क्योंकि एज ए फीमेल बहुत सारी डिफिकल्टीज आती हैं और आपने एक, जैसे आप बंगाल से बिलोंग करती हैं, मुझे लगता है आप बंगाल टाइगर हैं, तो <laughs> क्योंकि आप अकेले इतनी बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करने निकल चुकी हैं जो इंडिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है एजुकेशन। एजुकेशन में आप उन बच्चों को टारगेट कर रहे हैं जो बेचारे पढ़ नहीं पा रहे हैं। आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं डेफिनेटली। तो आप थोड़ा अपने सपोर्ट के बारे में बताइए, आपका सपोर्ट सिस्टम क्या था, आपको कैसे बिलीव आया कि मैं ये काम कर सकती हूँ?
मैं आ, क्या बताऊँ मेरे को वैसे कुछ खास सपोर्ट उस टाइम था नहीं। पर आ, मेरा मैं ऐसी हूँ कि मेरे कुछ मन में आ जाता फिर मैं उसको कर लेती हूँ। मैं वो अकली चलो बात वाला है। <laughs> तो
तो मैम फैमिली के बारे में थोड़ा बताइए फैमिली में
फैमिली मेरा हस्बैंड उस टाइम बीमार थे फिर वो गुजर गए। और फिर मेरा एक बेटी है जो तब छोटी थी। तो बस यही था। तो कोई ख़ास और मेरा पेरेंट्स कैलकाटा में थे फिर वो भी गुजर गए उस टाइम। तो मैं अकेली थी आप बोल सकते हो। तो ये सफ़र ऐसे ही शुरू हो गई।
सो सॉरी मैम।
और फिर कुछ वॉलंटियर्स मेरे साथ ज्वाइन किए कुछ लेडीज़ जो पहले जब बिल्कुल ही पैसा नहीं था वो दो हज़ार रुपया तो ज़्यादा दिन नहीं खींच सकता उससे। फिर वो लेडीज़ आसपास रहती थी उन लोग आके मदद करने लगी वो भी साथ में पढ़ाते रहे तो ऐसे ही चलते रहे। फिर धीरे धीरे जब थोड़ा पैसा आने लगा फिर हम स्टाफ रखें। अभी भी याद है पहले टीचर हम रखे थे सिर्फ़ पाँच सौ रुपया देखे क्योंकि तब उससे ज़्यादा पैसा था नहीं। वो भी वो हमारा सेंटर का पास में रहती थी तो वो घर में खाली थी वो आके पढ़ाने लग गई थी हमारा साथ। तो ये बहुत संघर्ष करना पड़ा। बीस साल में लगातार दिन रात काम कर
तो मैम आपका जो पहला सेंटर था उसके एक्सपीरियंस के बारे में बताइए कहाँ पे था कैसे स्टार्ट करा? जैसे आपने ऑफ़ स्क्रीन बता रही थी कि आपने झाड़ू भी लगाई आपने पोछा भी लगाया बच्चों को पढ़ाया भी। आप आप बोल रहे हैं कि आपकी बेबी भी छोटी थी। उन
छोटा मतलब हाँ तब स्कूल गोइंग हाँ बड़ी थी मतलब स्कूल में क्लास टेन इलेवन ऐसा।
तो पहले सेंटर का एक्सपीरियंस थोड़ा शेयर कर।
तो हमने जब पहला सेंटर लिया एक छोटा सा कमरा हायर किया था किशनगढ़ विलेज में वसंत कुंज का पास ही है वो। तो उधर वही हम मेरा घर में जो बच्चे आते थे उन्हीं को लेके गया उधर।
वसंत कुंज दिल्ली।
दिल्ली दी जी दिल्ली में। तो फिर उन बच्चों को उसी पर कोई स्टाफ तो था नहीं तो कमरा का साफ़ करना पड़ता था तो मैं या वो वॉलंटियर जो लेडीज़ थी हम मिलके झाड़ू भी लगाते थे। और बच्चों को फिर मैंने ये महसूस किया कि बच्चे भूखे रहते हैं और भूखे बच्चे कैसे पढ़ सकते हैं। फिर हमने सोचा उनको कुछ खाना देना चाहिए। तब वो ही ज़्यादा पैसा तो कुछ था नहीं तो हमने ब्रेड खरीद के फिर उनको मक्खन लगा के देते थे। और कभी कभी क्लास लेते लेते <laughs> मैं कोई सौ पीस ब्रेड में मक्खन भी लगाई हूँ। और सर्दियों में ज़्यादा मुश्किल होता था क्योंकि मक्खन जम के टाइट हो जाता था। सो <laughs> so, ये सब छोटी छोटी कठिनाई थी पर मज़ा बहुत आए। और वो बच्चों को और आज वो बच्चे बड़े हो गए जो पहले हमारा बैच के बच्चे थे अभी भी कुछ बच्चे जुड़े हुए हैं कुछ नौकरी कर रहे हैं। कभी कोई आ, बैंक में जाती थी कोई बच्चा के एकदम पैर छू लेता कौन है? अरे देखती वो बच्चा जो छोटा सा पढ़ा था एबीसीडी पढ़ाया था आज कितना बड़ा हो गया।
कभी कोई हॉस्पिटल में गई तो देखा एक बच्ची वो रिसेप्शन में थी, हमारे एक स्टूडेंट, इतना अच्छा लगा देख के। कभी कोई मॉल में जाती हूँ तो देखती हूँ उधर काम कर रहे हैं हमारे पढ़ाए हुए बच्ची, तो बहुत अच्छा लगता है।
बहुत अच्छा मैम, बहुत अच्छा। कोई ऐसे किड जो काफ़ी हायर पोजीशन पर गए हों?
नहीं, अभी उतना बड़ा उन लोग हुआ नहीं है और उन लोग इतना गरीब घर का है ना, उन लोग बहुत कुछ कर नहीं पाते हैं, क्योंकि हम तो उनको अच्छा बुनियादी शिक्षा दे देते हैं, फिर हम गवर्नमेंट स्कूल में डाल देते हैं, फिर गवर्नमेंट स्कूल में वो पढ़ते रहते हैं। पर क्या होता है, ये सब माइग्रेंट लेबर का बच्चे होते हैं, कुछ कभी उनका पेरेंट्स कोई और जगह पे चले गए या एक स्लम से दूसरा स्लम पे चले गए, क्योंकि वहाँ उनको कुछ नौकरी मिल रहा है, कुछ काम मिल रहा है, उनको बीच में छूट जाता है, वो ट्रांसफ़र हो जाता है।
तो उनका छूट जाता है बीच में,
सो बहुत परेशानी है इनको। कभी फैमिली का ऐसा स्थिति हो जाती है कि वो बच्चा को बोलता है तो काम पे लग जा अभी, या लड़कियों को भी मेरा सामने बहुत ऐसा हुआ है कि स्कूल से निकाल के उसको किसी का घर में काम करने लगा दिया। और मैंने उनको इतना रिक्वेस्ट किया कि आप प्लीज़ मत कीजिए, आपका बेटी बहुत पढ़ाई में होनहार है, पर पेरेंट्स जिनका घर में सात छोटे छोटे बच्चे हैं और कोई उनका इनकम फिक्स नहीं है, मजदूरी करते हैं, कोई घर में उसका मम्मी कोई मेड की काम करती है, तो उससे उनका गुजारा नहीं होता। अब बच्चे भी तो बहुत सारे होते हो गरीब घरों में, अब कैसे उनको खिलाए, उनको स्कूल में भेजे। तो जो बड़ी लड़की होती है ना फैमिली में, उसी का वो जिम्मेदारी हो जाता कि वो पढ़ाई छोड़ के छोटे बच्चों को देखे, घर का खाना बनाए, या तो वो और किसी का घर में जाके काम करने लगे ताकि घर में थोड़ा पैसा आए। तो ये दिक्कत हो जाती है। ज़्यादातर इवन सात आठ साल की बच्ची आप देखोगे घर बैठे, वो चार साल पाँच साल या उससे छोटा छोटा दो एक साल का जो और बच्चे हैं घर में, उसका वो देखभाल करते जब मम्मी उसका काम पे जाती है। तो वो एक पता नहीं सात आठ साल से वो एक मम्मी बन जाती है जैसे। ये बहुत दर्दनाक है ये सिचुएशन जो है, बहुत ही बहुत ही दुख होता है देख के इन बच्चों को कि इतने छोटे बच्चे हैं, वो जा रहे हैं लकड़ी ला रहे हैं, लाइन में खड़ा होके पानी भर रही है, घर में चूल्हा जला के खाना पका रही है, क्योंकि मम्मी काम करके दोपहर को जब आएगी तो ये बच्चे उनका लिए खाना बना के रखेगी।
बहुत ही इमोशनली।
ये हम तो खुद स्लम में जाते हैं बराबर, तो हम देखते हैं उस घर में क्या चलता है। सो उनका लिए एजुकेशन एक लग्जरी है एक हिसाब से। और लड़के भी अगर पढ़ाई में बहुत ज़्यादा ठीक ठाक नहीं है, फिर वो चौदह पंद्रह साल हो जाता है तो वो कहते हैं बस तू काम पे लग जा, क्योंकि वो बच्चा काम करे ना फिर उसको घर में थोड़ा आमदनी हो जाता है उससे। सो ये सब जो सोशल प्रॉब्लम है ना गरीबी का, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। कभी कोई घर में बीमार हो जाता है, उसका चिकित्सा का लिए जो पैसा चाहिए उसमें कमी हो जाता है, फिर भी पढ़ाई में रुकावट आ जाती है बच्चे का।
तो मैम जो आप बच्चों को एजुकेशन दे रहे हैं, पढ़ाई के साथ साथ ये एजुकेशन भी उनको सिखा रहे हैं कि अपने फ्यूचर को कैसे कंट्रोल करना है, माँ बाप को क्या सिखाना है, माँ बाप को क्या, जैसे पीटीएम होती है बड़े बड़े स्कूल्स में।
जी। हम्म हमारा भी होता है।
अच्छा।
हम्म, जी। तो हम पेरेंट्स को समझाते हैं कि शिक्षा कितना महत्व है, शिक्षा का क्या महत्व है बच्चों को लाइफ में, और बच्चों में जो हुनर है उसको आगे बढ़ाना उनका कर्तव्य है। पर उनको भी लाचारी हम समझ सकते हैं कहीं पर, पर हमको हम उनको समझाते हैं। पर पेरेंट्स आजकल बहुत बदल चुके हैं। अभी मैं देखती हूँ उन लोग काफ़ी इंटरेस्ट लेते हैं। अभी जब कोविड का टाइम में ऑनलाइन एजुकेशन चल रहा था, घर में तो मुश्किल से एक स्मार्टफोन होगा, वो पापा का पास होता है, पापा उसको लेके चले जाते हैं और बच्चों को होमवर्क जो है वो छूट जाता है या उसका क्लासेस, क्योंकि और घर में तीन बच्चा है मान लो, होते ही हैं, और एक मोबाइल हो जिसमें टीचर पढ़ा रही, अब कौन सा बच्चा उसको उससे पढ़ेगा। तो ये सब कारण वो ऑनलाइन एजुकेशन ना गरीब बच्चों के लिए उतना फ़ायदेमंद नहीं रहा। फिर भी थोड़ा बहुत चला और हमने देखा, हम ऑनलाइन पीटीएम भी करते थे जब कोविड टाइम में सब पेरेंट्स ऑनलाइन आ जाते थे, हम उनसे बातचीत करते थे और बच्चों को कोई हम काम देते थे, जैसे योगा डे में हम बोला सब कोई घर में अपना योगा करके आप वीडियो बना के भेजो, और पेरेंट्स इतना कोऑपरेट कोऑपरेट किया हमारा साथ कि बच्चों ने योगा किया घर में, वीडियो बना के हमको भेज दिया कि किसी और डे का कुछ है, पोस्टर बनाओ, ये करो, जो एक्टिविटी होता हमारा स्कूल का वो सब बच्चे घर में करते रहे और पेरेंट्स उसका वीडियो बना बना के हमको भेजते रहे जब स्कूल का लॉकडाउन चला। तो अभी देखा मैंने पेरेंट्स काफ़ी, कुछ पेरेंट्स काफ़ी जागरूक हो गए हैं और बहुत बच्चों को मदद करते हैं।
तो मैम जो आपका सेंटर है वो सेंटर है स्कूल है?
आ, हम उनको सेंटर कहते हैं क्योंकि वो कोई मान्यता प्राप्त स्कूल तो है ही नहीं, वो इनफॉर्मल एजुकेशन है, पर स्कूल ही है क्योंकि बच्चे उधर आते हैं, दिन भर पढ़ाई करते हैं, फिर घर जाते हैं, टिफ़िन खाते हैं, जैसे स्कूलों में होता है, पीटीएम होता है, एक्टिविटी सभी चीज़ होता है।
तो मैम गवर्नमेंट की कुछ स्कीम्स आप फॉलो कर रहे हैं या गवर्नमेंट आपको अप्रोच कर रही है? आपने
नहीं, हमने तो कोई गवर्नमेंट को अप्रोच नहीं किया, मुश्किल लगता है, तो हम अपने <laughs> बलबूते पर चलाते हैं। कुछ कॉरपोरेट डोनर्स है, कोई इंडिविजुअल है जो डोनेट करते हैं, कुछ फाउंडेशंस है, हम अप्रोच करते रहते लोगों को। फिर गवर्नमेंट में मुश्किल लगता है हमको, वो बहुत पेचीदा है मामला।
मैम गवर्नमेंट को अप्रोच क्यों नहीं करा आपने?
हम जैसे जिनका पास बहुत स्टाफ नहीं है, बहुत क्या हमें समझ नहीं है वो गवर्नमेंट को कैसे अप्रोच किया जाए, मुश्किल लगता है। हम दो एक बार थोड़ा कोशिश किया, फॉर्म भरा, कुछ हुआ नहीं। तो ये थोड़ा कॉन्टैक्ट्स चाहिए मेरे को, जितना समझ में आया वो अंदर में थोड़ा कॉन्टैक्ट्स चाहिए, पुश चाहिए, वो सब हमारा पास है नहीं।
तो मैम जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के पास भी तो इमोशंस हैं, कहीं ना कहीं वो बच्चों को देख रही होंगे कि कितने बच्चे हमारे स्कूल में जा रहे हैं, कितने बच्चे नहीं जा रहे हैं। तो आपको गवर्नमेंट से सपोर्ट लेना चाहिए। आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं, आपको फास्ट पेस मिलेगा गवर्नमेंट जैसे आज की डेट में इतना अच्छा काम कर रही है हर जगह।
नहीं, गवर्नमेंट काम तो कर रही है, जैसे बहुत सारा गांव-गांव में स्कूल है आजकल, पर उसमें क्या है, हम हमारा जो अनुभव है, बहुत सारे स्कूल में मैं हम गए हैं गांव में, जहाँ स्कूल तो है पर टीचर नहीं है। क्लास फाइव तक का स्कूल है, प्राइमरी स्कूल, पर दो ही टीचर है। और ये तो हर स्टेट में हमने देखा है। और बच्चे के आजकल मिड डे मील होता है, तो बच्चे खाने का चक्कर में स्कूल में आ तो जाते हैं, और आया वो खेला, मिड डे मील खाया, घर भाग गया <laughs> क्योंकि क्लास का तो टीचर उतना है ही नहीं। अब दो टीचर कितने बच्चों को पढ़ा लेंगे। और फिर इसलिए अब गांव वाले भी ना बच्चों को प्राइवेट स्कूल भेजना पसंद करते हैं। और ये सब प्रॉब्लम है। अभी जो हमारा मिनिस्टर जो है, एजुकेशन मिनिस्टर, उन्होंने पार्लियामेंट में बयान दिया था कि पंद्रह करोड़ बच्चे आउट ऑफ स्कूल है इंडिया में। आप सोचिए कितना बड़ा आंकड़ा है। और ये बहुत सोचने की बात है कि हम कैसे आगे बढ़ेंगे अगर हमारे बच्चे को बेसिक शिक्षा ही ना मिल रहे। और आगे दुनिया आज कहाँ चले गए हैं। अब एआई, स्पेस, ये सब का बात हो रही है। अब एक टेक्नोलॉजी का युग आ गया, पर हमारे बच्चे कंप्यूटर देखा ही नहीं गांव के बच्चे। तो ये सब प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। और
तो मैम जैसे आप ये प्रॉब्लम इतनी न- बड़ा नंबर आपने बताया पंद्रह करोड़ का, तो कैसे बनेगा इंडिया या भारत आत्मनिर्भर?
आप देखिए ये पंद्रह करोड़ बच्चों से कुछ लाख बच्चे तो या कुछ हज़ार बच्चे तो दिल्ली का सड़क में ही घूमते फिरते सबको नज़र आता, पर लोग देखते नहीं हैं उनको। अगर कोई बच्चा चलते फिरते आपका गाड़ी का विंडो में आके भीख मांग लिया तो बैग खोल के एक दो रुपया दे के दिल को तसल्ली दे देते हैं कि हम गरीब बच्चों को मदद किया है। पर अब सोचते नहीं हो वो बच्चा वो दो रुपया लेके करता क्या है। वो जाके सीधा एक पैकेट गुटखा खरीद के गुटखा खाता है। मैंने देखा पाँच छः साल का बच्चों को भी बीड़ी पीते हुए, गुटखा लेते हुए, और थोड़े बड़े बच्चे हैं। मैं रात को भी चांदनी चौक एरिया में वॉक की हूँ देखने के लिए स्ट्रीट चिल्ड्रन का क्या हालत है। सब नशीले पदार्थ लेते हैं, सब नशा करते हैं बच्चे। बहुत दुख होता है। आठ दस साल के बच्चे हमारा पीछे पीछे जा रहा था, एक लड़का बोल रहा था मेरे को छुड़ा दो, छुड़ा दो, और वो हाथ में एक वो एक रुमाल में वो ग्लू या क्या चीज़ था उसको सूंघते गया वो, और वो बोला नहीं नहीं बहुत भला है, ये बहुत अच्छा है, मैं छोड़ नहीं सकती। फिर दो मिनट बाद हमारा पीछे पीछे चलता, नहीं नहीं मेरे को छुड़ा दो। मतलब उसका अंदर में कितना एक लड़ाई चल रहा है कि वो छोड़ना भी चाहते हैं बच्चा, बट छोड़ भी नहीं सकता है। तो ये सब इतना देखी हूँ ना मैं, क्या बताऊँ आपको। एक मज़ेदार कहानी बताती हूँ स्ट्रीट चिल्ड्रन का। मैं कुछ बच्चे जो सड़क पे भीख मांगते हैं उन बच्चों को मैं पढ़ाती थी। तो एक बार मैं उनको रोड सेफ्टी का बारे में पढ़ा रही थी, तो मैंने उनको बोला भाई जब ग्रीन लाइट होता क्या क्या करते हो आप लोग, आ, तब क्या होता? बोला सब गाड़ी चल जाती है। I said very good. और जब रेड लाइट होता तब क्या करना चाहिए? वो लोग गाड़ी सब रुकते हैं और हम भाग के भीख मांगने लग जाते हैं। तो इनको ये रिस्पॉन्स था। <laughs> तो देखिए वो बच्चे इतना सरल होता है, उनका जो एक्चुअल काम है वही बताते हैं। तो ये सब और ये भी देखा है जब उनको पढ़ा रहे हैं वो बच्चे, एक ओपन एरिया में मैं पढ़ाती थी एक टाइम में नारायणा में, आ, दिल्ली का नारायणा एक पीवीआर सिनेमा का पास। तो बच्चे हमारा साथ बैठ के कुछ लिख के लिख रहे हैं, रेशमा नाम थी बच्ची का, और एक थोड़ा अमीर सा सज्जन पास से जा रहे थे, वो वेजिटेबल का नाम लिख रहा था, बैगन मूली ये सब। बोला मेरे को बोला मैम एक मिनट, बोल के भाग के गया उस जेंटलमैन का पास और भीख मांगने लग गया। सर नहीं खाया दो चार दिन से, ये वो कहानी बोल के भीख मांग के फिर आ गया। फिर उसको दो चार रुपया मिल गया, आके बैठ के फिर वो सब्जी का नाम लिखने लग गया। उनको इतना हंसी आई कि कितना प्रोफेशनल हो गया बच्चे, मतलब दुख भी आता हंसी भी आता, मतलब यही ज़िंदगी है उनको। वो अगर भीख मांग के वो पैसा नहीं कमाएंगी ना, वो भूखा जाएगी उस रात। पढ़ाई से तो हम उसको सब्जी का नाम सिखा के तो उसको तो पेट तो नहीं भर सकते हैं ना, हाँ थोड़ा ज्ञान दे सकते हैं उसको। तो ये इंडिया का बहुत बड़ा एक चैलेंज है, ये बच्चों को अच्छा खाना देना, कपड़ा देना, शिक्षा देना, और ये एकदम ज़रूरी है। कोई भी आप जो देश आगे बढ़ गया है उनको देखो, उनके उनका स्ट्रेंथ क्या है, उनका बच्चों जो है उनका परवरिश कैसे होता है, ये हमको सीखना चाहिए और हम सबको जुड़ना चाहिए इस काम में। सिर्फ सरकार से नहीं होगा। I think हर नागरिक का ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कुछ करे। अगर वो देश को प्रेम करते हैं, देश प्रेम है उसमें, तो देश का भला के लिए कुछ तो करना चाहिए।
तो मैम एक बच्चे को पढ़ा के देश का भला कैसे होगा, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करें।
अरे वो बच्चा जाके आगे पढ़ेगा, वो कुछ बनेगा नहीं तो रास्ता में वैसे भीख मांगते रहेगा, नशे करते रहेगा। अब पढ़ लिख के कोई सोसाइटी का अच्छा करेगा, वो वो एक NGO से पढ़ा है, उसका दिल में ये होगा कि वो आगे वो दस बच्चे को वो भी पढ़ाएगा बड़ा होके, एजुकेट, क्योंकि ये होता है।
सोसाइटी को खराब करेगा।
हमारा जो सेंटर्स है उसमें हमारा एक स्टूडेंट्स भी आके पढ़ाती हैं।
This is a chain reaction.
हाँ, चेन रिएक्शन, कि वो आके वो पढ़ाती है उधर, उसको मज़ा आता है।
वो हम, हमारा स्कूल से ही उसने पढ़ाई शुरुआत की थी। अब वो ग्रेजुएशन करके, अच्छे कॉलेज में ग्रेजुएशन करके वो हमारे यहाँ ही पढ़ा रही है। तो हमें बहुत खुशी होता है जब ऐसे होता है, जब वो आके कहते हैं मैम हम आप जैसा बनना चाहते हैं, हम भी पढ़ाना चाहते हैं, हम भी और दस बच्चों को भला करना चाहते हैं, क्योंकि वो बच्चा उस रास्ता से गुजर चुकी है, वो कठिनाई सारा झेल चुकी है करके वो किसी मकाम पर आज पहुँच गई हैं, तो वो चाहते हैं to give back to society.
तुम Sshrishti Trust के कितने सेंटर चल रहे हैं या स्कूल चल रहे हैं अभी ग्राउंड पे?
दिल्ली में पाँच चल रहे हैं और एक हम शुरू कर पाँच या छः में अच्छे, उसमें एक ज़्यादातर तो बच्चों का पढ़ाई का चल रहा है, प्राथमिक शिक्षा का, और हम टेक्निकल नॉलेज उनको भी देते हैं, जैसे technical technology based education I must say. उसमें हम जैसे क्लास में स्मार्ट बोर्ड यूज़ करते हैं, टैब्स यूज़ करते हैं, ताकि बच्चे फेमिलियर हो जाए टेक्नोलॉजी से बचपन से ही। और उनके एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी भी खूब सारे देते हैं, स्मार्ट बने, वो अच्छे नागरिक बने, ये सब शिक्षा हम देते हैं। और अभी दिल्ली में हाँ छः सेंटर है और उत्तराखंड में हमारा अभी तीन सेंटर है, और हम बहुत सारे गवर्नमेंट स्कूल में भी कंप्यूटर साक्षरता पर काम करते हैं। हम उधर लैपटॉप देते हैं, हमारा टीचर जाके बच्चों को पढ़ाते हैं। आ, तो इस साल हम उत्तराखंड में कोई हाँ दो हज़ार से ऊपर ही होगा, कोई तीन हज़ार बच्चों को पढ़ा पढ़ाएंगे, कंप्यूटर से साक्षर करेंगे।
तो मैम <clears throat> जो आपने फर्स्ट अपना सेंटर डाला उसमें आपके कुछ चैलेंजेस आए होंगे। एक से पाँच करने में एक अलग तरीके के चैलेंजेस आए होंगे और आज की डेट में आप बहुत सारे सेंटर को ओन करने हैं, तो मुझे लगता है अब आपने kind of automation process develop कर कर चुके हैं। मीन्स आप एक्सपर्ट बन चुके हैं कि इतने सेंटर तो मैंने कंट्रोल में लेके आ चुकी हूँ। Now what is your vision, कि आप क्या सोच रहे हैं कि कैसे मैं और एक्सपे अपने एक्सपीरियंस को एनहांस कर सकती हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा सेंटर खोल के लोगों की मदद कर सकते हैं।
आपने जो कहा वो ऑटोमेशन पर कभी नहीं आता NGO में। हर महीना हर साल ये दिक्कत होता, अब ये सेंटर चला पाऊंगा या बंद करना पड़ेगा, क्योंकि पैसा कभी आता कभी नहीं आता। ऐसा कोई परमानेंट तो है ही नहीं कि कोई आपको देते जाएगा पैसा, पर बच्चे तो परमानेंट है, स्टाफ भी परमानेंट है। तो हमारा ये एक चुनौती हमेशा रहता है, कोई चीज़ ऑटोमेशन पर नहीं होता। हर सेंटर लेके हर महीना हर साल टेंशन रहता है। हमारा विजन तो ये है कि हम बहुत सारे इंडिया का सारे स्टेट में काम करें। आज अगर हम कुछ एक डेढ़ लाख बेनिफिशरी हमारा हो चुके हैं, हम उसको डबल करें, ट्रिपल करें, क्योंकि ये तो स्कोप तो बहुत ज़्यादा है। आपको जैसे बताया पंद्रह करोड़ बच्चे आउट ऑफ स्कूल है, और कंप्यूटर साक्षरता गांव में कोई इक्कीस परसेंट है, इक्कीस से पच्चीस परसेंट का है। कितना कम है आप सोचिए आज का तारीख में।
और और जिनको आता भी है बहुत बेसिक कंप्यूटर स्किल्स आते हैं, फाइल खोलना, बंद करना, सेव करना, इतना आता है उनको। और पर आज के दुनिया तो एआई पे चल रही है ना, तो ये बच्चे फिर आगे क्या करेगा अगर उसको आगे ना ले जाए अभी से। तो हम तो ये जो उत्तराखंड का प्रोजेक्ट में हम उनको कोडिंग भी सिखा रहे हैं, क्योंकि ये तो फ्यूचर उसी में है। हाँ, कोडिंग, फिर उनको ताकि छोटा मोटा नौकरी उनको मिल जाए, कोई बिजनेस कर सके, उनका अकाउंटेंसी पैकेज भी सिखा रहे हैं ताकि कोई दुकान हो, कोई होटल हो, कहीं वो अकाउंटेंट का जॉब कर सके। तो हम इसलिए आ, हम इस टाइप का ट्रेनिंग दे रहे हैं ताकि बच्चे आत्मनिर्भर हो सके, अपना बिजनेस कर सके या कहीं नौकरी कर सके। और हम यहाँ से कोई सेवेंटी परसेंट बच्चे को हम जो हमारे सेंटर में आते हैं उनको हम प्लेस कर देते हैं, कोई जॉब में लगा देते हैं, कुछ कर देते हैं उनको।
पहले तो आप मुझे चैलेंज के बारे में बताइए कि आपके फंडिंग के चैलेंजेस क्या होते हैं। मीन्स आप जैसे गूगल है, ये आपको फंड दे रहे हैं तो आपको रेगुलर क्यों क्यों नहीं दे पा रहे हैं? क्या चैलेंजेस आते हैं? क्या मतलब कैसे टारगेट वो देते हैं और कौन आपका अच्छा पार्टनर है? और जो हमारी ऑडियंस में है वो आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, डेफिनेटली आपसे कनेक्ट करेंगे क्योंकि मुझे लगता है आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं ग्राउंड पे। तो प्लीज़ फंडिंग के बारे में आप थोड़ा बताएं कि फंडिंग के चैलेंजेस क्या है।
NGO चलाने में सबसे बड़ा चैलेंज तो फंडिंग का होता है। और ये फंडिंग अच्छा नहीं मिलने से क्या होता है, आप अच्छा स्टाफ भी नहीं रख सकते हो आपका टीम में ना। फिर आप जो बहुत स्किलफुल प्लेयर्स है, जो स्किलफुल टीम मेंबर्स, वो आप हायर नहीं कर सकते क्योंकि उनको तनख्वाह भी उतना ही देना पड़ता। तो उससे क्या होता है, आपका जो एफिशिएंसी है वो कम रहता। और आपको हमेशा एक इनसिक्योरिटी रहता है कि हम रख लें और इतना तनख्वाह में इतने सारे लोगों को, फिर अगर फंडिंग नहीं आए तो इसको कैसे तनख्वाह देगा, फिर निकालना पड़ेगा। ये तो बहुत अच्छा नहीं लगता सोचने को, तो ये ये टेंशन रहता है। तो फंडिंग बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। और कॉरपोरेट्स जो है अभी सीएसआर गवर्नमेंट ने बोला है, जो कंपनी पाँच करोड़ से ज़्यादा प्रॉफिट करते हैं उनको सीएसआर टू परसेंट देना है। आ, पर यह है बहुत सारा कंपनियों, जो बड़े बड़े कंपनियों अपना फाउंडेशन कर लिया है, वो अपना फाउंडेशन को ही पैसा देते हैं। और बाकी जो कंपनियां हैं वो करते हैं, देते हैं NGO को, पर बहुत सारे NGO भी है। और कभी वो जैसे हमको सपोर्ट किया, अगला साल किसी और को सपोर्ट कर दे, ये भी हो सकते हैं। इस साल वो एजुकेशन पर सपोर्ट कर रहे हैं, अगला साल उनको लगे, उनका बोर्ड डिसाइड करे कि नहीं हम एजुकेशन तो कर कर चुके हैं तीन साल, अभी हम ओल्ड एज होम को सपोर्ट करेंगे, ये भी होता है। उनका जो मिशन है वो चेंज हो जाता है, पर हमारा स्टाफ स्टूडेंट वो तो रह जाता है, तो उनको फिर मेंटेन करना हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है।
चेंज हो जाता है।
सो, नया तो हम बहुत कुछ करना चाहते हैं, बट हमेशा पैसा का लिए हम रुक जाते हैं।
हम अभी ये जो तीन सेंटर चला रहे हैं, इधर हम आराम से दस सेंटर चला सकते हैं उत्तराखंड में। गांव-गांव में ज़रूरत है, हम महसूस करते हैं ज़रूरत को, क्योंकि हम घूमते रहते हैं पहाड़ों में, गाँव में, बच्चों से मिलते हैं, गांव वालों से मिलते हैं, बात करते हैं। बच्चे इतना उत्सुक है कंप्यूटर सीखने का, क्योंकि उनको भी पता है कि ये इसमें फ्यूचर है। अभी वो जो किसान का बच्चे कोई खेती नहीं करना चाहते, आपको साफ बताऊं, मैं इतना सेंटर में इतना बच्चों से बात करती हूँ कि बेटा पेरेंट्स क्या करते हैं, खेती का, आप क्या करोगे, नहीं आर्मी जाऊंगी, पुलिस या कंप्यूटर में काम करेंगे। क्यों खेती नहीं करना है? नहीं नहीं नहीं, एकदम मना कर देते हैं। It's hard life. ये बच्चे अभी कंप्यूटर सीख के या अभी वाइट कॉलर जॉब करना चाहते हैं, उनके एस्पिरेशन अलग हो गए। इस, इस पीढ़ी के बच्चे हैं ना, वो इंस्टाग्राम पे है ये सब बच्चे, फेसबुक पे है, वो देखती है दुनिया में और कैसे क्या चल रहा है, वो भी उस लेवल पे पहुंचना चाहते हैं, पर उनका घर में वो सपोर्ट तो है ही नहीं। पेरेंट्स खेती करते हैं और पहाड़ में आप देखे होंगे छोटे-छोटे खेत होते हैं, पहाड़ में जगह भी नहीं है, तो उससे उतना आमदनी नहीं होता है उनको। हाँ, सरकारी कुछ स्कीम्स है, उसका फ़ायदा भी जब डिजिटल लिटरेट होगा तभी वो ले पाता है, क्योंकि उनको पता भी नहीं होता ना कि सरकार का इतना वेलफेयर स्कीम्स है। अब उसके लिए गांव वाले को भी थोड़ा जागरूक होना पड़ेगा, उनको कंप्यूटर या इंटरनेट उनको आ, सीखना पड़ेगा इससे लाभ लेने के लिए, नहीं तो वो बाहर ही रह जाएंगे मेन स्ट्रीम का।
मैम गवर्नमेंट भी काफ़ी फंडिंग स्कीम निकाल रही है।
हाँ, कर रहे हैं, लोगों का लिए बहुत कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ भी जो राशन कार्ड है वो तो ढाई रुपया में उनको गेहूं चावल मिलता है, मतलब बहुत ही अच्छा है, तो इसलिए उनको तो चल जाता है।
बट मैम जैसे हम हमारी बात चल रही थी गवर्नमेंट के बारे में, गवर्नमेंट NGO को भी फंड करती होगी डेफिनेटली, तो आपने अप्रोच क्यों नहीं करा अभी तक?
बड़े NGO को करते हैं जिनको थोड़ा पहुंच है उनके लिए इजी हो जाता है, हमारा उतना पहुंच नहीं है फ्रैंकली। हाँ, ये प्रॉब्लम है। कोशिश तो करते रहते हैं कभी कभी, सो बट अभी तक कामयाब नहीं हुए हम। हमारा उम्मीद है कोई सुन रहे तो कोई सरकारी अफसर हमें कोई मदद कर दे तो।
डेफिनेटली एक्चुअली हमारे Podcast में काफ़ी लोग आए हैं, मैं डेफिनेटली उनसे कनेक्ट करने की कोशिश करूँगा क्योंकि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हम एक कल्चर डेवलप कर रहे हैं इंडिया का, सोसाइटी डेवलप कर रहे हैं। जब हमारी छोटी छोटी सोसाइटी डेवलप होंगी तभी हमारा भारत बिल्ड होगा, आगे जाएगा।
बिल्कुल।
तो हाँ, मैम अब थोड़ा और बताइए कि अब आपके मिशन, आने वाले एक साल का मिशन क्या हो सकता
हम तो हम जो दो हाँ दो दो जो फील्ड में हम काम कर रहे हैं ना, इसी को हम आगे ले जाना चाहते हैं। ये प्राथमिक शिक्षा, बुनियादी शिक्षा जो है बच्चों का, वो क्योंकि वो सबसे ज़रूरी है, नहीं तो बच्चे आगे आप स्कूल में भी डालोगे वो फेल हो जाएगा।
इधर भी उत्तराखंड में भी हम साइंस और मैथ्स का कोचिंग करते हैं, क्योंकि क्या होता है ज़्यादातर गवर्नमेंट स्कूल में साइंस एंड मैथ्स का टीचर नहीं होता, तो होता भी है तो पता नहीं ठीक से नहीं पढ़ाते होंगे, बच्चे फेल हो जाते क्लास टेन में, फिर पढ़ाई छूट जाता है। तो हम हमारा ये कोशिश है कि बच्चे वो बोर्ड पास हो जाए। और अभी इस साल हमारा यहाँ से चार बच्चे हमने जो कोच किया वो अभी आर्मी में सिलेक्ट हो गया, तो बहुत खुश है। यहाँ का बच्चों को बहुत ड्रीम होता है, उत्तराखंड का बच्चों को आर्मी ज्वाइन करने का, लड़कों को पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा ड्रीम है। तो चार बच्चे अभी अग्निवीर हो गया <laughs> तो वो बहुत प्राउड है बच्चे। और हाँ, तो ऐसे ही है। तो
मैम, आपने दिल्ली स्टार्ट करा, दिल्ली स्टार्ट के बाद आज आज की डेट में आप मुक्तेश्वर उत्तराखंड में बैठे हुए हैं, तो मुक्तेश्वर आना कैसे हुआ, इसके बारे में थोड़ा बताएँ।
आ, मैं आपको बताया शायद कि मैं बीच में ट्रैवल जर्नलिज्म कर रही थी, तब वो घूमते घूमते मैं <laughs> मुक्तेश्वर आ गई थी एक स्टोरी लिखने के लिए। आ, फिर मेरे को मैं जब आई इधर फिर मैं स्कूल विजिट की, क्योंकि मेरा हमेशा ही शिक्षा को लेके बहुत उत्सुक हूँ मैं। और आ, फिर स्कूल टीचर से जब बात की मैं तो सबने बताया कि क्लास ट्वेल्व तक तो बच्चे पढ़ लेते हैं, उसका बाद इनको कुछ करने को नहीं है इधर। वो बच्चे जिनका पास पैसा है वो बच्चों को फिर शहर भेजते हैं, और जिन बच्चे जिनका पास पैसा नहीं है वो बच्चे इधर ही रह जाते। कंप्यूटर हो कुछ भी नहीं सीखने का कुछ इधर सुविधा नहीं है। तो मैं सोचा इन बच्चों के लिए कुछ सुविधा करना चाहिए। और ये जो कंप्यूटर शिक्षा हमने 2008 में शुरू की, ये जो रूरल कंप्यूटर शिक्षा, ये हम पहले राजस्थान में एक गांव में कंप्यूटर सेंटर खुला था, और जब हमने उधर पुराना पाँच सात डेस्कटॉप लगाया था, पूरा गांव के बच्चे उधर आ गए थे, क्योंकि उस किसी ने कंप्यूटर देखा ही नहीं था तब तक। कंप्यूटर का एक पिक्चर देखा था उन्होंने अपना किताब में, और जब देखा इसमें लाइट जलता है, ऐसा ऐसा होता है, इतना खुश हो गए बच्चे कि पूछो मत। और सारा गांव का बच्चे, तीन साल हमने उधर कराए, सारे गांव के बच्चे सीख गए। फिर हम हरियाणा में किया था, यूपी में, वृंदावन, मथुरा, ये सब जगह का गांव में हमने काम किया है कंप्यूटर शिक्षा पर। आ, फिर उत्तर प्रदेश में भी एक छोटे से गांव सिहाली जागीर, उधर भी हमने सेंटर अभी भी चल रहा है उधर एक गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल में। और फिर उत्तराखंड में हम आ गए, उत्तराखंड में दस बारह साल हम काम कर रहे हैं, लगातार काम कर रहे हैं। तो हज़ारों बच्चे कंप्यूटर साक्षर हो गए इस कोशिश से। और हम चाहते हैं ये जो है ना मिशन, उत्तराखंड में भी तेरह स्टेट तेरह डिस्ट्रिक्ट है, ले चले और भी डिस्ट्रिक्ट में। अभी हम दो ही डिस्ट्रिक्ट में काम कर रहे हैं।
तो मैम आपकी बात सुन के मैं बहुत शौक हुआ कि राजस्थान जो दिल्ली से कनेक्टेड है और वहाँ पे लोगों ने कंप्यूटर मतलब नॉट बच्चों ने कंप्यूटर ही नहीं देखा है, तो ऐसा भी हो सकता है।
हो सकता है। ये जो गांव की बात कर रही हूँ मैं, 2008 में सुराना, जयपुर से सिर्फ पचास किलोमीटर का डिस्टेंस में है। और उधर जब हमने कंप्यूटर सेंटर स्टार्ट किया, बच्चों ने सच्ची नहीं देखा था कंप्यूटर। और ऐसा बहुत सारे गांव होंगे इंडिया में जहाँ बच्चे नहीं देखे। South India I think is better, North India में बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम है।
तो मैम आपने जैसे एजुकेशन पर रिसर्च कर कर रखी है, तो मुझे जितना मुझे पता है कि हमारा एजुकेशन पैटर्न जो है वो सालों साल पुराना है, प्लस इतने सारे बच्चे मीन्स पंद्रह करोड़ का जो आपने नंबर दिया है इस आ, आ, मतलब ये बहुत बड़ा शॉकिंग है इंडिया के लिए भी कि उस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। और जो NGO काम कर रही हैं, मे बी शायद आपकी जैसी और भी ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही होंगी, उनको उनको डर लगता है गवर्नमेंट के पास जाने में कि एक्चुअली आपको डेफिनेटली जाना चाहिए और उनको बहुत ईगरली आपको सपोर्ट करना चाहिए। बट ये दुर्भाग्य है, शायद ये गवर्नमेंट का दुर्भाग्य है कि उनको अच्छा काम करना है ग्राउंड पे तो आपको एम्पावर करना चाहिए आप आप जैसे लोगों को
चाहिए। बट I think बहुत सारे उनका पास भी NGO के एप्लीकेशन जाते होंगे, वो भी अपना हिसाब से ही सपोर्ट करते हैं। मैं उसका बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं है, मैं नहीं बता सकती आपको।
एक्चुअली क्या होता क्या है कि जब भी हम एक NGO वर्ड यूज़ करते हैं ना, तो जितने भी ये अपर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास लोग हैं, ये NGO को एक नेगेटिव नज़रों से भी देखते हैं।
आ, बिल्कुल, ये हमारा लिए एक बहुत बड़ा <laughs> चुनौती है कि लोग, देखिए एक सीधी सी बात है, आप मंदिर में जाके आप दो सौ रुपया चढ़ाते हो, आप पूछते हो उनको पैसा से क्या करते? कभी नहीं पूछते हो ना। बट NGO को लोग जब दो सौ रुपया देते हैं बहुत पूछते हैं, पूछते नहीं है, बहुत शक की नज़र से देखते हैं कि ये तो चोरी कर लेगा, खा लेगा, <laughs> जो भी है। बट मेरे को ये समझ में नहीं आता, लोग करोड़ों जाके रिलीजियस प्लेसेस में दान कर देते, कभी नहीं सोचते वो ट्रस्ट फंड का जो हिसाब किताब वो कभी देखते नहीं हैं। पर आपको पता होगा, हम अगर केला भी खरीदते हैं ना, जो हम बच्चों को खिलाते हैं क्योंकि वो सस्ता और पौष्टिक है, हम उसके लिए जीएसटी बिल से लेते हैं क्योंकि हमारा इतना छानबीन होता है, एक एक चीज़, मतलब कैश, नो कैश डीलिंग, हम मतलब सबको ही हमको बड़ा शक से नज़रिया से देखते हैं, वो वो कॉरपोरेट्स हो, इंडिविजुअल्स हो। और हमारा जो हम हमारा बहुत रूल्स एंड रेगुलेशन है, हमारा जो एनुअल रिपोर्ट हम निकालते हैं हर साल, उसमें हम जो एक हज़ार रुपया दिया उसका भी नाम उसमें आता है और सबको रिसिट जाता है, उसको टैक्स एग्जेम्प्ट जो है वो जाता है। और मतलब उसको हम हमारा वेबसाइट में अपलोड करना ज़रूरी होता है, पब्लिक डोमेन में होना चाहिए ताकि कोई भी कभी भी आपका बैलेंस शीट चेक कर सकता है। तो हम लोग को बहुत रूल्स रेगुलेशन फॉलो करना पड़ता है, गवर्नमेंट से बहुत ज़्यादा छानबीन होता है।
एक एक चीज़ का लिए हमारा, हमको वी आर लकी हमको F C R A certificate है और रिन्यू भी हो गया, जो बहुत सारे 2000 NGO को इंडिया में कैंसिल हो गया, पर हमारा मिल गया। उससे क्या होता कि हम फॉरेन करेंसी डोनेशन एक्सेप्ट कर सकते हैं।
ओके।
उसका लिए अलग बैंक अकाउंट मेंटेन करना पड़ता, बहुत कुछ करना पड़ता। मतलब हर चीज़ का लिए हमको एक एक बिल, एक एक चीज़ का जीएसटी बिल होना चाहिए, तीन जगह से कोटेशन आना चाहिए, फिर ऑडिट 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 वो चलते रहता है। तो हमारा आधा टाइम तो वो अकाउंट मैनेजमेंट में चला जाता, हम काम क्या करें। एक तो फंड रेजिंग में और पैसा जो आया उसका हिसाब रखने को, ताकि सब खुश रहे, सबको लगे कि ये साफ काम कर रहे हैं, कहीं चोरी नहीं हो रहा है। ये बहुत बड़ा समस्या हमारा लिए, और हम जो एक्चुअली बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं उसका लिए टाइम कम ही बचता है। <laughs>
अच्छा, आप मैम मुझे बताइए कि एज ए इन्वेस्टर अगर मैं आपकी कंपनी में फंड देता हूँ या किसी भी NGO को फंड देता हूँ तो मुझे क्या पैरामीटर चेक करने चाहिए कि जिससे मुझे क्लियर पता लगे कि ये NGO गलत काम कर रही है और ये NGO एक अच्छा काम कर रही है। तो आपकी नज़रों से आप मुझे गाइड करें एज ए स्टूडेंट कि हमें कैसे आइडेंटिफाई, पैरामीटर कौन से हैं ऐसे?
एक तो गवर्नमेंट से जो सर्टिफिकेशन हमें मिल चुके हैं, लाइक एट्टी जी है, जो हम टैक्स रिबेट आपको देंगे, आप अगर हमें कुछ डोनेट करोगे आपको फिफ्टी परसेंट और टैक्स रिबेट मिल सकता है उस अमाउंट का। तो उस वो जो सर्टिफिकेट वो भी गवर्नमेंट पूरा छानबीन करके देते हैं। F C R A certificate है, फिर ट्वेल्व ए सर्टिफिकेट, वो जिसमें हम NGO टैक्स एग्जेम्प्ट होते हैं, वो सभी का लिए बहुत छानबीन होता है हर स्टेज पे। जो अगर आपको मिला है ये सब, इसका मतलब आप कुछ साफ सुथरे हैं। फिर नीति आयोग में हमारा जैसे रजिस्ट्रेशन है, हाँ, तो फिर सारा कंपनी जो है वो भी आपका बैलेंस शीट चेक करते हैं, कौन बोर्ड मेंबर है, आप कितना प्रोजेक्ट किया है, सारे चीज़ चेक होता है। तो आप भी ऐसे चेक कर सकते हो। आप, आप हमारा एनुअल रिपोर्ट देख सकते हो, हमारा वेबसाइट चेक कर सकते हो, आप दस बंदों से पूछ सकते हो कि कैसे हैं।
तो आप कहीं ना आप कहीं ना कहीं ये बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट आपको खाली सर्टिफिकेट देते हैं।
तो यही है। सर्टिफिकेट तो देते हैं, वो बहुत बड़ा चीज़ है, क्योंकि वो फिफ्टी परसेंट टैक्स रिबेट जो है ना, वो उसका लालच से भी कुछ लोग डोनेट कर देते हैं। हाँ, और वो हमें थर्टी फर्स्ट मार्च का करीब कुछ डोनेशन आ जाता है, क्योंकि तब लोगों को टैक्स भरना होता, तब लगता अच्छा ठीक है डोनेट ही कर देते हैं, थोड़ा सा भला काम भी हो जाएगा, टैक्स रिबेट भी मिल जाएगा। तो ये है
तो मैम आपके ड्यूरिंग पास्ट ट्वेंटी इयर्स में आपको कभी ऐसा ख्याल नहीं आया कि यार अब मेरे बस की नहीं है, नहीं हो पा रहा है, मैं छोड़ देती हूँ?
जी। हाँ, कभी-कभी तो लगता तो है <laughs> पर इतना बड़ा परिवार हो गया ना, परिवार को छोड़ूं कैसे जब तक कोई इसको ना संभाले। अब ये तो अपना परिवार हो गया ना, कोई सौ स्टाफ है, कोई तीन चार हज़ार बच्चे पढ़ रहे हैं हमारा साथ, ये तो बहुत बड़ा जिम्मेदारी हो गया ना मेरा।
तो मैं तो इन्हीं का लिए काम करती हूँ और आ, मैं बताना चाहूँगी, मैं पूरा बीस साल वॉलंटियर किया, मैं तनख्वाह नहीं लेती हूँ ऑर्गेनाइजेशन से। मैं ये, मेरे को खुशी होता है काम करके, तो इसलिए मैं करती हूँ। तो ये जो है ना, तो मैं कभी कभी सोचती हूँ कोई ले ले, पर मुश्किल है, पर मैं कोशिश कर रही हूँ सेकंड लाइन तैयार करने को, आ, क्योंकि उस वो अक्लमंदी है कि एक सेकंड लाइन तैयार करने को जो इसको आगे ले जाएगा। और मैं तो यही आपको ऑडियंस को बोलना चाहूँगी, कोई ऐसा शख्स है जो इंटरेस्ट लेते हैं, जिसमें ये भावना है समाज सेवा का, वो प्लीज़ आगे आए, हमें ज्वाइन करे, कैसे भी करे, डोनेट करे, वॉलंटियर करे, हमें आइडिया दे, हमारा बोर्ड में आए, मतलब बहुत तरीका है हेल्प करने को।
मैम, अगर आप एक मिनिस्टर होती तो आप इस फील्ड में क्या पॉलिसीज डिजाइन करती हैं?
जी।
आपके दिमाग में कोई ब्लू
अरे ये तो बहुत बहुत बड़ा <laughs> आपने क्वेश्चन कर लिया। आ, मेरे को एक चीज़ जो लगता है जो सरकार कर सकती है, क्योंकि अभी सरकार ने ये जो नई एजुकेशन पॉलिसी निकाली है उसमें ये जो प्राथमिक शिक्षा है ना, इस पर उन्होंने नज़र डाला है, जो आज तक नहीं था। गवर्नमेंट स्कूल में आप क्लास वन से शुरुआत होती है, बट अभी उन्होंने बोला सारे स्कूल में ये जो प्री स्कूल ये होना चाहिए, नर्सरी के जी, जिसमें उस तीन से पाँच साल में बच्चों को ना शारीरिक मानसिक विकास सबसे ज़्यादा होता है, तो उस टाइम वो एजुकेशन बहुत ज़रूरी है उनके लिए। तो अभी गवर्नमेंट ये इस पर नज़र दिया है, तो अब मेरा ये मानना है गवर्नमेंट स्कूल ना, जैसे मैंने आपको बताया, स्लम से थोड़ा दूर में होता है, तो बच्चे नहीं पहुंच पाते। जो छोटे बच्चे हैं जिनका लिए ये प्राथमिक शिक्षा का ज़रूरत है, वो तीन से पाँच साल के बच्चे वो कैसे जाएंगे उस स्कूल तक? जबकि मैं मानती हूँ डेढ़ दो किलोमीटर का दूर है। शहर में आपको पता है कितना गाड़ियाँ चलती, कितना ट्रैफिक होते हैं, और उनका पेरेंट्स का पास वो टाइम नहीं है कि वो बच्चों को स्कूल में छोड़े फिर पिकअप करके ले आए, क्योंकि वो मजदूरी कर रहे हैं, कहाँ पर कर रहे हैं, बहुत दूर साइट में सुबह सुबह चले जाते हैं। तो ये बच्चे इसलिए स्कूल नहीं जा पाते हैं और वो दिन भर उधर घूमते रहते हैं। गवर्नमेंट को चाहिए NGO जो ये फील्ड पे काम कर रहे हैं ना, जो स्लम का अंदर छोटे छोटे सेंटर चला रहे हैं, इन बच्चों इनको सपोर्ट करें। फिर ये जो बच्चे आउट ऑफ स्कूल है ना, ये बच्चे इधर आके बैठ सकते हैं, कुछ सीख सकते हैं, खेल सकते हैं, कुछ खा सकते हैं, तो उसका एक बचपन उनको मिल जाएगा। ये बहुत ज़रूरी।
तो शायद आपने तभी एक सेंटर से दूसरा सेंटर फिर तीसरा इसलिए डाला कि उनको स्पेस मिल जाए। आज ही वो यहाँ पे हैं तो आज यहाँ पे पढ़ाई कर लें।
हाँ हाँ नहीं, हमारा क्या है, दूर दूर में एक एक झुग्गी तो पास पास में होता नहीं।
अगर
एक हमारा साउथ दिल्ली में है तो एक ईस्ट दिल्ली में है, वेस्ट दिल्ली है, इतना सारे झुग्गियाँ हैं। I tell you, Delhi में कोई I think छः सात सौ झुग्गी क्लस्टर है। अब काम का तो शुरू करो तो अंत नहीं है, बहुत काम करने को है।
तो हम चाहते हैं जितना ज़्यादा झुग्गियों में हम सेंटर खोल सके ताकि उस झुग्गी को बच्चे आ सके। अभी हम शकूर बस्ती एक जगह है दिल्ली में, उधर एक खोला है एक छोटा सा जगह में, वो एक साइडिंग है जहाँ सीमेंट लोड होता है, उधर जो झुग्गी में लोग रहते हैं वो सीमेंट लोडर है, सब सीमेंट का बोरी वो ट्रेन में डालते उतारते हैं। अब उनका ऐसे ही टारपुलिन बैम्बू का बना हुआ कमरा है, उसी में झुग्गी है, उसी में ही बच्चे रहते, सारा दिन उधर घूमते रहते बच्चे। मैं जब उधर गई देखा तो मेरे को लगा इधर इन बच्चों के लिए कुछ करना चाहिए। फिर उधर हम एक झुग्गी लेके डेढ़ दो हज़ार रुपये में एक झुग्गी किराए पे लेके एक टीचर रख के उधर वो झुग्गी में ही बच्चे पढ़ा रहे, क्योंकि उधर हम कुछ बना नहीं सकते। हम एक तांबू गाड़ने के लिए कोशिश किया था, वो भी परमिशन नहीं देता, लोग लड़ पड़ते हैं। हमने सोचा एक अच्छा 15 फीट बाई 12 फीट का अच्छा टेंट लगा के उसमें बच्चों को पढ़ाएंगे, थोड़ा अच्छा जगह हो जाएगा, छोटी सी अंधेरा झुग्गी में पढ़ाने से अच्छा जगह ही नहीं मिलता। हम एमएलए के पास गया, पुलिस ने ऐसे ही सब गोल गोल बात करते, सबको पैसा चाहिए। और फिर हम सोचते एक टेंट लगाएंगे, रात को आके लोग उसमें दारू पियेंगे और क्या होगा, फिर हमारा ही बदनाम होगा, मतलब बहुत प्रॉब्लम है। अब ग्राउंड में काम करो ना, कोई अच्छा काम भी करना इतना मुश्किल है, मैं क्या बात।
तो मैम <clears throat> आपकी टीम कितनी होगी टोटल?
अभी कोई सौ का करीब है।
कोर टीम में कितने लोग हैं?
कोर टीम में ज़्यादा नहीं, अभी आठ दस।
तो मैम जो मोस्टली टीचर्स पढ़ा रहे हैं, आप मॉनिटर कैसे करते हैं कि वो पढ़ा भी रहे हैं या नहीं पढ़ा रहे हैं?
जी, नहीं वो तो है, हमारा एजुकेशन कोऑर्डिनेटर है दिल्ली में जो जाते हैं, सारा मार्क्स, हमारा डेटा कलेक्शन बहुत अच्छा होता है, रोज़ वीडियोस आता है, हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं, उसमें रोज़ कौन special activity other than teaching activity उसका वीडियोस आ जाता है, टीचिंग का करिकुलम बना हुआ है और वो करिकुलम का अकॉर्डिंगली चेक होता रहता है हमारा। तो हमारा चेक सिस्टम ऑफ मॉनिटरिंग बहुत स्ट्रांग है। और इधर भी जो कंप्यूटर सेंटर्स है उधर भी मंथली टेस्ट होता है, उसका डेटा जो है दिल्ली में रिकॉर्ड हो जाता है, अटेंडेंस रिकॉर्ड हो जाता है, teacher attendance, student attendance, marks, सब कुछ डेटा मेंटेन होता है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमें रिपोर्ट देना पड़ता है। कोई हमको अगर दस रुपया देता ना, दस रिपोर्ट ज़रूर मांगते हैं, तो रिपोर्ट विथ ग्राफ डायग्राम उसका लिए भी एक बंदा रखना पड़ता है जो ये करते चले। सो ये हमको बहुत ज़रूरी है मॉनिटरिंग, नहीं तो हमें भी पता नहीं चलेगा ना कितना हम कामयाब हो रहे हैं।
तो ma'am at the age of more than seventy year आप मतलब कैसे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं अभी, कितना जोश है अभी भी?
आ, कर रही हूँ।
<laughs> तो
<laughs> हमारा टीम बताएगा जोश है नहीं है।
तो मैम
बट मेरे को बहुत प्यार मिलता है टीम से, बहुत बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है बच्चों से, टीम मेंबर से, बस यही मेरा पेमेंट है।
हम्म। <laughs> तो मैम अभी इतने सारे सेंटर्स में मतलब आप कैसे कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं? मतलब आप विजिट करते हैं, मिलते हैं बच्चों से?
हाँ जी। मैं जाती हूँ, इधर भी मैं जाती हूँ अपना सेंटर्स में। कल ही गई थी मैं एक सेंटर में भवाली में, जो यहाँ से डेढ़ घंटा का डिस्टेंस में है। जाती रहती हूँ, बहुत ज़्यादा ज़रूर नहीं, मैं जाती रहती हूँ। पर दिल्ली में भी जाती हूँ तो सारा सेंटर एक बार विजिट कर लेती हूँ और टीचर से बात होते रहते हैं, हमारा वीकली मीटिंग होता है तो पता चलता, हर चीज़ का पता है कहाँ क्या हो रहा है, एक एक चीज़ का पता है। ये इतना तो करना पड़ता है, अगर ऑर्गेनाइजेशन चलाना है तो हर चीज़ का पता होना चाहिए।
मैम अभी हम शूट कर रहे हैं, नीट एंड क्लीन सारी चीज़ें, लेकिन जब हम ग्राउंड पे उतरते हैं स्पेशली स्लम्स के बच्चों के साथ और ऐसे लोकेशन पे जहाँ पे हमें मे बी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं पढ़ाने वाला, वाला भी, तो, तो आ, मतलब कैसे आप ने एग्जीक्यूशन कर रहे हो ग्राउंड पे, उसकी जो प्रॉब्लम्स है, मतलब छोटी छोटी माइन्यूट प्रॉब्लम, थोड़ी उसकी कहानी बताएं कि।
बिल्कुल नहीं होता। हाँ, जैसे हम दिल्ली में रैग पिकर्स कॉलोनी है, जय हिंद कैंप, उधर काम करते, उधर सारे लोग वसंत कुंज इलाका जो थोड़ा रईस इलाका है उधर का गार्बेज कलेक्ट करके उधर डंप करते हैं और उधर वो गार्बेज को छानबीन करते हैं, अलग अलग करते हैं, प्लास्टिक, पेपर, बोतल सब। तो उधर माउंटेन ऑफ गार्बेज होता है, उसका बीच में हमारा एक सेंटर है। अब बदबू आते हैं, बारिश में इतने इतने कीचड़ होते हैं। अब, अब बच्चे उसी में है ना, उनका लिए कहीं पॉश स्कूल दूर में करने से तो फ़ायदा नहीं ना, उसी का अंदर हमारा सेंटर है। बारिश में पानी घुस जाता है सेंटर में और छत लीक होता है, पानी टपकता है, फिर हमारा बंदे जाके उस पर कुछ मरम्मत करता है या त्रिपाल लगा के आते हैं। रोज का प्रॉब्लम है हमारा। कभी पानी आके वो इलेक्ट्रिक कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम हो जाते, फिर वो डर लगता बच्चे को कुछ हो ना जाए, फिर फटाफट आदमी भेजना पड़ता। वो दिन भर मेरा चलते रहते। मैं सुबह से आ, मैं साढ़े छः बजे से मैं अपना व्हाट्सएप ऑफिस स्टार्ट करती हूँ, सबको पूछताछ करना, लोग तो परेशान होंगे मेरे से, मेरा स्टाफ। और रात को साढ़े नौ बजे तक चलता है। कुछ ना कुछ मैं पढ़ते, कोई अच्छा कुछ मिल गया आर्टिकल मैं उसको फॉरवर्ड कर देती हूँ। मैं टीचर हूँ ना अंदर से, तो अब स्टूडेंट को नहीं पढ़ाती हूँ तो स्टाफ को पढ़ाती रहती हूँ। <laughs> उन लोग तो परेशान होते होंगे, मैम लंबे लंबे आर्टिकल व्हाट्सअप करके भेजते रहती है, साढ़े छः बजे हो, रात को दस बजे हो। मेरे को लगता है उनको पढ़ना चाहिए, सीखना चाहिए, फिर तो अच्छे काम कर पाएंगे। उनको ट्रेनिंग भी बहुत देते हैं हम, कहीं भी कुछ ट्रेनिंग हो रहा है ऑनलाइन तो मैं बोलती हूँ, उनको भेज देती हूँ इमीडिएटली, आप ज्वाइन करो इसको, ये करो। तो हर चीज़ को देखना पड़ता है, स्टाफ को क्या रिक्वायरमेंट है, ट्रेनिंग, उस पर भी ध्यान देना पड़ता है।
तो मैम आप जैसे राइटिंग करते हैं, आपने बहुत सारे आर्टिकल लिखे भी होंगे, तो कौन सा बेस्ट आर्टिकल है?
जी। हाँ। बेस्ट तो कुछ नहीं है सारे। पहले शॉर्ट स्टोरीज बहुत लिखती थी और ट्रैवल मैगजीन में कल लिखती थी, आउटलुक ट्रैवलर, बहुत एंजॉय किया मैंने। उन लोगों ने मेरे को भेजता था जगह जगह घूम के आओ, कहानी लिखो, साथ में गाड़ी ड्राइवर और एक कैमरामैन दे देते थे, फोटोग्राफर, तो मैं घूम के आके कहानी लिख देता था। अच्छा मज़ा आता था। <laughs> और अभी मैं एक बुक लिख रही हूँ, एक नॉवल लिख रही हूँ, थोड़ा बहुत जो टाइम मिलता मैं उसमें लगा देती हूँ।
सब्जेक्ट क्या है sir ma'am?
Subject life, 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 ज़िंदगी। और Naxalbari movement, I don't know if you know about it, वो उसका बारे में, उसका बेस है। वो बहुत माओइस्ट मूवमेंट जो इंडिया में अभी भी छत्तीसगढ़ बस्तर में चल रहा है, और वो बंगाल से ही शुरू हुई थी पूरा मूवमेंट। तो मैं जब कॉलेज में थी उस टाइम बहुत आ, हम सफ़र किया था मूवमेंट के लिए, सफ़र किया, स्कूल कॉलेज बंद था, बॉम्बाबारी ये वो, रोज़ कुछ वायलेंस ये वो। तो वायलेंस का एनालिसिस है, वो वायलेंस आज दुनिया में देखो ना कितना वायलेंट है, कहीं भी देखो वॉर है, वायलेंट है। और दुनिया में मैं सोचती हूँ लोग क्यों लड़ते रहते हैं, इतना अदर प्रॉब्लम्स है, वो तो सॉल्व नहीं कर सकते।
इस मैम इसका भी कनेक्शन एजुकेशन के साथ।
सब कुछ है, कहीं ना कहीं सब कुछ लिंक्ड है। अब मेरे को समझ नहीं आता लोग क्यों शांति से नहीं रह सकते जब दुनिया में इतना लोग गरीब है। नॉट ओनली इंडिया, सारा दुनिया में देखो कितना लोग गरीब है, कितना लोगों को खाना नहीं मिल रहा है, ये नहीं मिल रहा है, और उसमें लड़ाई कर करके करोड़ों पैसा जाता है। एक मिसाइल बॉम्ब, हाँ कुछ लोग पैसा बना रहा है ये बेच बेच के, दोनों को लड़ा देते हैं और तीसरा बंदा उसको गन्स बेचते रहते हैं, बस सब कुछ।
मुझे लगता है एजुकेशन की दो प्रॉब्लम है।
जी
एक वो एजुकेशन जो लोगों को मिल नहीं पा रही है, एक तो एजुकेशन ये प्रॉब्लम क्रिएट करता
हाँ, एक है दूसरा है जो गलत एजुकेशन मिल रहा है <laughs> और दूसरा ब्रेन वॉश होता है, कुछ होता है।
है। Brain wash, yes yes.
जी जी जी, उससे भी ये सब हो जाता है ना, टेररिस्ट बन जाता है एक तरह के, दूसरा तरह का सभी का हो जाता है।
तो मैम आपके जो NGO में जो आप एजुकेशन देते हैं उसमें कितनी डिफिकल्ट, मतलब डिफिकल्टी क्या कैसे आती है?
जी।
जो बच्चे जो हैं, बच्चे को माइंड तो भाग रहा है, वो उस क्लास जो है आएँगे या नहीं आएँगे, उनका इंटरेस्ट है या नहीं है।
डिफिकल्टी नहीं, अब नहीं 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 नहीं, बच्चे एक बार हमारा सेंटर जो ज्वाइन करते हैं ना, बहुत खुशी खुशी आते हैं। मैं जब जाती हूँ बच्चे तो बहुत, उनको तो कोई उनको प्यार दे रहा है, एक अच्छा माहौल दे रहा है, वो झुग्गी में रहता है। हमारा क्लासरूम आप देखो इतना सुंदर है, बहुत वेल, बहुत पॉश कुछ नहीं है, बट वेल डेकोरेटेड है। बच्चे ने आर्ट किया है, वो टंगा हुआ है, टीचर बहुत प्यार से पढ़ाते हैं उनको, कहीं मार मारने का कोई नियम नहीं है, कोई मारेगा तो टीचर आउट। हाँ, तो डांटते भी नहीं है ज़्यादा, मतलब बहुत प्यार से सब चीज़ होता है, तो बच्चों को अच्छा लगता है आने को। वो आके ना वो खुश रहते हैं, उसको बचपन का जो खुशी है ना उधर मिलता है उसको। वो गाना गाते हैं, डांस करते हैं, वो सब कुछ करते हैं। हमारा नर्सरी क्लास में स्मार्ट टीवीज़ है, उसमें उनको कार्टून सब दिखाते हैं, उसी का थ्रू एडुकेशन देते हैं उनको। वो जो एडुकेशनल वीडियो है उनको दिखाते हैं हम। और बड़े बच्चों के लिए तो स्मार्ट बोर्ड्स है, उसमें थ्रू इंटरनेट कनेक्ट करके उनको सारा दुनिया का चीज़ उनका हाथ में है। और टैब से भी उनको अच्छा बाईजूस का सॉफ्टवेयर डाल के वो सब पढ़ाते हैं। तो उनको तो मतलब हम कोशिश करते हैं उसको अच्छा से अच्छा एडुकेशन दो। गरीब है इसका मतलब नहीं उसको सड़क पर बिठा के एबीसीडी पढ़ा के घर भेज दिया, नहीं, उसको अच्छा एडुकेशन देना चाहिए।
तो मैम हमारी बात चल रही थी बेसिक एजुकेशन की, तो बेसिक एजुकेशन में आप कितनी क्लास के करिकुलम को कवर कर रहे हैं?
जी। आ, हम ज़्यादातर जो झुग्गियों में जो हमारा सेंटर्स चलते हैं दिल्ली में उसमें हम मान लो नर्सरी केजी क्लास वन किसी किसी जगह में क्लास टू करके हम उनको सरकारी स्कूल में दाखिल कर देते हैं क्योंकि तब तक उनको एक बुनियादी शिक्षा मिल चुकी है और फिर वो कोप कर सकते हैं। और हमारा एक स्कूल है किशनगढ़ दिल्ली में जहां हम क्लास फाइव तक पढ़ाते हैं और फिर क्लास सिक्स में उनको सरकारी स्कूल में डाल देते हैं। और उत्तराखंड में जो है वो हम आ, क्लास नाइन से ट्वेल्व का बच्चों को साइंस एंड मैथ्स में कोचिंग देते हैं अदर दैन कंप्यूटर ट्रेनिंग और जॉब रिलेटेड ट्रेनिंग। सो ये है हमारा।
तो मैम आपका जो सेंटर है उस या स्कूल है वो सरकारी से कितना डिफर करता है? मीन्स कि सपोज़ एक स्लम एरिया यहाँ पे है, आपने मे बी रिसर्च करी हो, उसके आसपास अपना सेंटर बना दिया, वहीं सरकारी स्कूल भी है, तो लोग आपके पास क्यों आ रहे हैं? मतलब
आ, नहीं आपका प्रश्न ठीक है। एक तो सरकारी स्कूल स्लम का अंदर होता नहीं है, फिर दूर में होता है।
ओके
हम स्लम का अंदर करते हैं ताकि वो बच्चे पैदल आ सके।
अच्छा ओके।
जो मैंने आपको नहीं नहीं वो हम मुद्दे तो यही है ना कि बच्चे पहुँचे कैसे।
मैम बहुत बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप, बहुत अच्छा काम कर रहे हो। पहुँचे कैसे?
तो छोटे छोटे बच्चों को हम पढ़ाते three to five, three to seven years, eight years, तो ये बच्चे फिर पैदल आ सकते, इसलिए हम स्लम का अंदर सेंटर करते हैं। वो मेन रोड पे बड़ा बिल्डिंग नहीं है हमारा, हमारा स्लम का अंदर एक झुग्गी सा है, कुछ सेमी सॉलिड कंस्ट्रक्शन भी हो सकता है, डिपेंड करता है जगह पर, हर जगह में अलग अलग है। कहीं पर कमरा किराए पे मिल रहा है तो पक्का कमरा है, जहाँ थोड़ा बेटर एरिया है और एकदम गए गुजरे <laughs> स्लम है तो उधर बच्चे जैसे झुग्गी में रहते हैं, हमारा क्लास भी एक थोड़ा बड़ा सा झुग्गी में चलता है, ऐसा ही है।
आ, तो मैम आपसे बात करके बहुत आ, मतलब मज़ा नहीं बोल सकता मैं मैं बोल सकता हूँ कि बहुत चीज़ें क्लियर हुई। जो ये हमारी ऑडियंस है, जो सीनियर लोग हैं, जो सीनियर लीडर हैं, मैं उनको रिकमेंड करूँगा कि डेफिनेटली आप जैसे लोगों को एम्पावर करें किसी भी वे में, चाहे आपको वो वॉलंटियर की हेल्प दें, आपको फंडिंग की हेल्प दें, आपको गाइडेंस दें कि आप कैसे गवर्नमेंट का मैक्सिमम यूज़ कर सकते हैं, कॉर्पोरेट फंडिंग ले सकते हैं, सी एस आर का मैक्सिमम सपोर्ट ले सकते हैं।
Thank you जी,
तो मैं ये रिकमेंडेशन करूँगा अपनी ऑडियंस को। और मैम आप क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारी ऑडियंस को?
आपने तो बोल ही दिया मेरे को क्या चाहिए। जी बिल्कुल वॉलंटियर सपोर्ट चाहिए और जो कॉरपोरेट में है, बड़े बड़े पोस्ट में, उनको बहुत समझ होता है स्ट्रेटजी का।
फाइनेंस का, हमें उतना समझ नहीं है इन चीज़ों में फ्रैंकली हम बच्चों में पढ़ाने में ही लगे रहते हैं। तो अगर वो हम, हमें गाइड कर सके इन मामलों में तो हमारा लिए फ़ायदा मंद रहेगा। हमारा जो टीम है उनको अगर ट्रेन कर सके, ट्रेनिंग दे सके, उनको कुछ अच्छा एक्सेल सिखा दिया, कुछ सिखा दिया, तो उसमें भी फ़ायदा है हमारा लिए। और ऑफ कोर्स फंडिंग सबसे ज़रूरी है, बगैर पैसा इस दुनिया में कुछ भी नहीं हो सकता है। और आजकल गरीब स्लम ड्वेलर्स भी सोचते हैं NGO का पास बहुत पैसा है, तो पता नहीं क्यों ये गलत फहमी लोगों का पास है। पर आ, सच तो यही है कि हमको हर साल वो फर्स्ट अप्रैल <laughs> से हमको टेंशन शुरू हो जाता है, इस साल हम कैसे गुजारेंगे। तो वो पैसे का हमेशा ज़रूरत होता है, तो इंडिविजुअल हो कॉरपोरेट हो, मेरा यही रिक्वेस्ट रहेगा प्लीज़ आप छानबीन कीजिए, हमें जांच कर लीजिए, उसका बाद आपको अगर सही लगे तो प्लीज़ डोनेट, और आपका डोनेशन से बहुत बच्चों का फ्यूचर बन जाएगा।
तो मैं भी अपनी ऑडियंस को यही रिकमेंड करना चाहता हूँ कि अगर आप ये Podcast पूरा देख चुके हैं तो इस Podcast को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसे लोगों तक पहुंचाएं जो ऐसे NGO की हेल्प कर पाएँ। और मैं दिल से Sshrishti Trust का धन्यवाद करना चाहूँगा, सल्यूट करूँगा कि ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ हमेशा रहेंगी और हम जो आपको सपोर्ट कर पाएंगे वो पूरी मेहनत करेंगे आपके साथ।
Thank you so much.
Thank you so much for giving me time.